दोस्तों मेरे पास है आज यहाँ पे ambrane ब्रांड की ओर से आने वाला स्टाइलो 10 के power bank, जो कि 10,000 mAh का है। आज करने वाला हूँ इसका मैं फुल रिव्यू। तो अगर आप सोच रहे हो कि आपको power bank की ज़रूरत नहीं है तो हो सकता है शायद आप गलत हो। क्यों? क्योंकि आजकल हम मल्टीपल डिवाइसेस साथ में यूज़ करते हैं। तो ऐसे में अर्जेंसी में अगर आपको कभी बाहर जाना पड़े और डिवाइसेस में चार्ज कम हो तो यार power bank डेफिनेटली उस टाइम पे बहुत ज़्यादा काम आता है। तो ये कैसा प्रोडक्ट है, Price क्या है, आपके लिए अच्छा रहने वाला है या नहीं, सब पता चलेगा। ये वीडियो देखिए एंड तक। वैसे आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों रिव्यू स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपको ये प्रोडक्ट पसंद आता है, आपको बाय करना होगा तो इसके बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वहां से आप ऑफर्स चेक कर सकते हो। बाय करना है तो बाय भी कर सकते हो, बाय करते हो तो थोड़ा चैनल को भी सपोर्ट हो जाएगा, तो ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा। तो भाई सबसे पहले पैकेजिंग की बात करेंगे। Power bank तो आपको इस तरीके से मिल ही जाता है, बट पैकेजिंग जो है इस तरह के बॉक्स में आपको ये power bank मिलता है। ऊपर ambrane की ब्रांडिंग है, power bank का एक इमेज देखने मिल जाएगा। स्टाइलो 10 के इसका जो मॉडल नंबर है वो यहाँ पे दिया गया है। 10,000 mAh power bank है। बेसिक डिटेल्स आपको बॉक्स के ऊपर मिल जाएंगे। बैक साइड पे आ, कुछ टेक्निकल specifications आप प्रोडक्ट के चेकआउट कर सकते हो और साइड्स में आ, आपको यहाँ पे थोड़े बहुत features देखने मिल जाएंगे, जो कि कैसे है वो वीडियो में आपको आगे पता चल ही जाएगा। बॉक्स जैसे ही आप ओपन करते हो उसमें आपको power bank देखने मिल जाता है और power bank के अलावा आपको एक केबल देखने मिल जाएगी। यूजर मैनुअल यहाँ पे बॉक्स के अंदर नहीं मिलता है, बट एक चीज़ अच्छी है कि बॉक्स के बैक साइड पे यहाँ पे आपको क्यूआर देखने मिल जाता है, जिसे अगर आप स्कैन करते हो तो डायरेक्टली आप यूजर मैनुअल डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कर सकते हो, ऑनलाइन ही पढ़ना है तो ऑनलाइन पढ़ सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो बस यही है बॉक्स पैकेजिंग और कंटेंट को लेके। अब बढ़ते हैं सीधा power bank की ओर। ओवरव्यू की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले ये जो 10,000 mAh यहाँ पे इन्होंने दिया गया है, ये यार डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील होता है। मैट फिनिश में आता है और ऊपर वाला साइड जो है कंप्लीटली ग्लॉसी नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा शाइनी फिनिश आप इसका बोल सकते हो। स्क्रैचेस ज़्यादा नहीं आएंगे, ये अच्छी चीज़ है। टॉप साइड पे यहाँ पे आपको दो पोर्ट देखने मिल जाते हैं, एक है टाइप ए पोर्ट, दूसरा है type C पोर्ट, और उसके साइड में आपको यहाँ पे पावर बटन देखने मिल जाएगा, जिसे आप अगर प्रेस करते हो तो इसके अंदर कितना चार्जिंग है वो आप यहाँ पे साइड्स में एलईडी इंडिकेटर आपको देखने मिल जाता है, वहाँ पे चेक कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों ज़्यादा कुछ है नहीं, ambrane की ब्रांडिंग आपको यहाँ पे बैक साइड में बॉटम में देखने मिल जाती है। और ओवरऑल power bank का जो बिल्ड है वो काफ़ी अच्छा है, स्टर्डी फील होता है। जो प्लास्टिक का क्वालिटी है वो भी यहाँ पे मैं अच्छा ही बोलूँगा, बहुत ज़्यादा टॉप क्वालिटी का मुझे नहीं लगा, बट हाँ जिस प्राइस पॉइंट पे ये आता है उस प्राइस के हिसाब से मैं बोल सकता हूँ कि power bank का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। तो भाई फटाफट specification की बात कर लेंगे। सबसे पहले तो 10,000 mAh का power bank है ये। इसके साइज़ और वेट की अगर मैं बात करूँ तो साइज़ ऑलमोस्ट सिमिलर है आपके स्मार्टफोन के इतना ही इसका साइज़ आता है, और वेट जो है दोस्तों 230 ग्राम तक का इसका वेट आपको मिल जाता है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको पीडी टेक्नोलॉजी देखने मिल जाता है, यानी कि पावर डिलीवरी। अब पावर डिलीवरी जिन्हें नहीं पता बता दूं कि अलग अलग वाटेज पे जो है ये अपने आप चार्ज कर लेता है, तो काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी है। Fast Charging के लिए डेफिनेटली आप उसे यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों इसके आउटपुट की अगर मैं बात करूँ तो जो type C वाला पोर्ट है उससे आपको 15 एंड 20 वाट्स तक का आउटपुट मिल जाएगा, और जो टाइप ए वाला पोर्ट है यहाँ पे उससे आपको मैक्सिमम 12 वाट तक का कुछ आउटपुट मिलता है। तो अगर फास्ट चार्ज करना है तो आप type C पोर्ट जो है यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों इसके अंदर जो दो पोर्ट्स मिलते हैं इससे आप बाकी डिवाइसेस को तो चार्ज कर ही सकते हो, बट power bank को अगर आपको चार्ज करना है तो type C पोर्ट से आप कर पाओगे। तो type C पोर्ट से डिवाइसेस को भी चार्ज कीजिए और power bank को भी चार्ज कीजिए। अब भाई Charging टाइम की भी बात कर लेंगे कि डिवाइसेस को चार्ज करने के लिए कितना टाइम लेता है। अब देखो अलग अलग डिवाइसेस में अलग अलग बैटरी साइज होता है तो सबका अलग टाइम निकलेगा ऑब्वियसली। अब देखो iPhone मैंने चार्ज किया था इसके type C पोर्ट को यूज़ करके, तो 50% चार्ज जो है ऑलमोस्ट वन आवर में हो गया था। तो इस हिसाब से आप स्पीड कैलकुलेट कर सकते हो कि कितना फास्ट चार्ज ये कर रहा है। बाकी डिवाइसेस की अगर मैं बात करूँ तो आप इससे laptop भी चार्ज कर सकते हो। जैसे कि अगर आपके laptop में type C पोर्ट है तो आप laptop भी चार्ज कर पाओगे, जैसे रेडमी बुक हो गया या फिर मैकबुक हो गया। मैं मैकबुक मैंने टेस्ट किया था तो हाँ मैकबुक भी चार्ज करता है, और जो भी laptop type C के साथ होगा तो आप आराम से चार्ज कर पाओगे। अब दोस्तों Charging को लेके एक चीज़ मुझे यहाँ पे हाईलाइट करनी है, काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे इसके अंदर। अगर ये 20 वॉट का आउटपुट देता है तो इसमें एलईडी इंडिकेटर में ग्रीन लाइट जो है ऑन हो जाती है। तो अगर आप laptop को चार्ज कर रहे हो 20 वॉट का आउटपुट दे रहा है तो ग्रीन लाइट ऑन होगी। फ़ोन को चार्ज कर रहे हो ट्वेंटी वॉट का आउटपुट दे रहा है तो ग्रीन लाइट ऑन हो जाएगी। अब फ़ोन अगर एटी परसेंट के ऊपर चला जाता है तो वहाँ पे ग्रीन लाइट उस टाइम पे बंद हो जाएगा, तब ट्वेंटी वॉट का आउटपुट नहीं लेगा क्योंकि फ़ोन जो है एक्सेप्ट करना बंद कर देता है। तो यार आ, सच में काफ़ी अच्छी चीज़ लगी, तो आपको इजीली पता चल जाएगा यार ट्वेंटी वॉट का आउटपुट आपको मिल रहा है या नहीं। अब जो भी फोर थाउजेंड एम एच तक के फ़ोन हो गया, थ्री थाउजेंड एम एच तक के फ़ोन हो गए, फोर थाउजेंड एम एच के फ़ोन मुझे लगता है लगभग दो बार चार्ज हो जाएंगे, थ्री थाउजेंड एम एच के फ़ोन आराम से दो बार चार्ज हो जाएंगे। laptop जो आप एक आध बार चार्ज कर सकते हो, डबल तो आप चार्ज नहीं कर पाओगे वहाँ पे। तो हाँ, अगर आपका सवाल होगा कि फ़ोन हम कितनी बार चार्ज कर सकते हैं, तो दो बार तो आप आराम से चार्ज कर सकते हो अगर आपका थ्री थाउजेंड या फोर थाउजेंड एम एच का फ़ोन होगा तो। अब दोस्तों प्राइसिंग की भी बात कर लेते हैं, इसका Price क्या है। ये जो है अमेजॉन से मैंने बाई किया था एट हंड्रेड रुपीज़ में। इसके बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ऑफर चेक करना है तो उसी लिंक से कर सकते हो, बाय करना है तो बाय भी कर सकते हो, आपके कोई एक्स्ट्रा पैसे चार्ज नहीं होंगे। अब देखो मेरे पास यहाँ पे ये ब्लैक कलर में है, इसमें और दो कलर आते हैं ब्लू एंड ग्रीन, और अलग अलग साइजेस भी है। ट्वेंटी थाउजेंड एम एच वाला भी एक ऑप्शन मिल जाएगा, twenty seven thousand M H वाला भी ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जो चाहिए आप वो बाय कर सकते हो। मेरे पास टेन थाउजेंड एम एच वाला है। अब फिलहाल के लिए Price के हिसाब से आपको इसे बाय करना चाहिए या नहीं, तो मैं डेफिनेटली रेकमेंड करता हूँ यार इस प्रोडक्ट को, मेरी तरफ से थम्स अप है। अब फिलहाल के लिए मैं ये एक power bank जो है रेगुलर बेसिस पे यूज़ कर रहा हूँ, तो हाँ मैं बोल सकता हूँ कि अच्छा प्रोडक्ट है, Fast Charging अच्छे से काम करता है, स्टडी है, build quality भी डिसेंट सी है। अगर गिर भी गिर भी जाता है एक आध बार तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, बट ज़्यादा हाइट से गिरेगा तो प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी ओवरऑल प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है और आप इसके ऊपर रिलाई कर सकते हो। ambrane इंडियन प्रोडक्ट है, मेड इन इंडिया ब्रांड है, उसकी वजह से प्रमोट नहीं करूंगा, डेफिनेटली प्रोडक्ट अच्छा है इसीलिए मेरी तरफ से थम्स अप है। आपके ओपिनियन क्या है, आपको क्या लगता है इस power bank के बारे में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वैसे मैंने प्रीवियसली एक power bank के power bank के ऊपर वीडियोस बनाया है, तो यहाँ पे या फिर यहाँ पे उसका लिंक आपको मिल रहा होगा, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, thank you.